Hello learners, welcome to channel. तो NTA यानी कि National Testing Agency, जो कि Government of India Ministry of Education के द्वारा जो है एजेंसी क्रिएट की गई है, जो कि डिफरेंट डिफरेंट एग्जामिनेशन या फिर जो रिक्रूटमेंट से रिलेटेड एग्जामिनेशन होते हैं उनको कंडक्ट कराती है। तो NTA जो है वो डिफरेंट कोर्स में एडमिशन के लिए भी जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाती है। जैसे B E, B tech, B architecture, B planning course वगैरह आप एडमिशन चाहते हैं तो उसके लिए जेई मेन एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाता है, या फिर जेई एडवांस एग्जामिनेशन देना होता है तो आपको उसको पहले उससे पहले जेई मेन क्वालिफाई करना होता है, तो वो NTA कंडक्ट कराती है। इसी तरीके से अगर आप यूजी, पीजी या फिर डॉक्टर प्रोग्राम एग्रीकल्चर फिर एलाइड साइंसेज में करना चाहते हैं तो उसके लिए जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है I C A R A I double E A, वो जो है NTA कंडक्ट कराती है। neet ug जो कि M B B S, B D S, B M S, B U M S, B H M S यानी कि जो यूजी कोर्सेज होते हैं मेडिकल में, उसके लिए neet ug का एग्जामिनेशन NTA कंडक्ट कराती है। और cuet यानी कि B A, B S C, B com जो डिफरेंट स्टेट यूनिवर्सिटी और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें एडमिशन के लिए cuet कंडक्ट कराया जाता है। तो NTA ने इन सभी कोर्सेज में 2023-24 सेशन में एडमिशन के लिए कैलेंडर जारी कर दिया है, यानी कि टेंटेटिव एग्जामिनेशन डेट्स जो है इनके लिए जारी कर दिए हैं कि किस एग्जामिनेशन का किस डेट को जो है एग्जाम कंडक्ट कराया जा सकता है, यानी कि किस एंट्रेंस एग्जामिनेशन का किस डेट को जो है इसका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा, और उसके अकॉर्डिंग जो है आपको फॉर्म अपना फिल करना होगा, उसके अकॉर्डिंग आपको जो है अपनी तैयारी करनी होगी। तो ये डेट है, टेंटेटिव रहता है फिलहाल, लेकिन आप ये मान के चलें कि इसी डेट में एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जा सकते हैं। क्लियर। तो सबसे पहले है अगर आप B E, B tech, B architecture, B planning में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर जेई एडवांस का एग्जामिनेशन देना चाहते हैं आईआईटी में एडमिशन के लिए, तो उसके लिए आपको जेई मेन देना होता है। तो जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन यानी कि जेई मेन का जो एग्जामिनेशन हो दो सेशन में कंडक्ट कराया जाएगा, सेशन वन और सेशन टू। आप चाहे तो सेशन वन में भी एग्जामिनेशन दे सकते हैं, चाहे तो सेशन टू का दे सकते हैं, या फिर दोनों दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो सेशन वन एग्जामिनेशन है जेई मेन का वो जनवरी 2023 के 24, 25, 27, 28, 29, 30 और 31 जनवरी को कंडक्ट कराया जाएगा। वहीं पे तीन डेट फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड फरवरी 2023 को रिजर्व रखा गया, यानी कि अगर किसी डेट को नहीं हो पाता है तो इस डेट में कंडक्ट कराया जा सकता है। तो ये सेशन वन के लिए हो गया। तो सेशन वन के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो रिलीज़ हो चुके हैं, पंद्रह दिसंबर से जो है इसके लिए फॉर्म फिलअप किए जा रहे हैं। वहीं पे जो जेई मेन का जो सेशन टू होगा वो अप्रैल 2023 में उसका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा, सिक्स्थ, एट्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ अप्रैल को। क्लियर। तो इसके लिए जो फॉर्म है वो बाद में नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, बाद में इसके लिए फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और इसमें रिजर्व डेट थर्टीन और फिफ्टीन अप्रैल 2023 को रखा गया है। तो ये बात हो गई B E, B tech, B architecture, B planning courses में एडमिशन चाहते हैं, फिर जेई एडवांस के जरिए आईआईटी में एडमिशन चाहते हैं तो आपको जेई मेन देना होगा। क्लियर। 2023-24 सेशन के लिए। वहीं पे बात कर लें I C A R A I E E A यानी कि Indian Council for Agriculture Research All India Entrance Examination for admission. तो यहाँ पे अगर आप जो है एग्रीकल्चर फिर एलाइड साइंसेज के यूजी, पीजी, डॉक्टर प्रोग्राम एडमिशन चाहते हैं तो आपको ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होता है। तो इसका एग्जामिनेशन छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस अप्रैल 2023 में कंडक्ट कराया जाएगा, जिसके लिए फॉर्म जो है अकॉर्डिंगली फरवरी या फिर मार्च में रिलीज हो सकते हैं। तो आपको जो है NTA की वेबसाइट चेक करते रहना होगा। क्लियर। उसके बाद फिर आता है National Eligibility cum Entrance Test यानी कि neet ug. पहले आपने ए आई पी एम टी सुना होगा, जिसमें, जिसके एग्जामिनेशन देने के बाद आप जो है M B B S, B D S, B M S जैसे कोर्सेज में एडमिशन ले सकते थे। तो अब जो है neet ug कंडक्ट कराया जाता है। तो जो neet ug है यानी कि M B B S, B D S, B M S, B U M S, B H M S में एडमिशन चाहते हैं तो उसके लिए जो है आपका एग्जामिनेशन 7 मई 2023 को कंडक्ट कराया जाएगा। तो 7 मई को कंडक्ट कराया जाएगा, यानी कि इसका फॉर्म जो है मार्च में आ सकता है। तो आपको वेबसाइट चेक करते रहना है। क्लियर। वहीं पे जो नेक्स्ट है that is common university entrance test यानी कि cuet 2023, जैसा कि 2022 में कंडक्ट कराया गया कि डिफरेंट यूजी और पीजी कोर्सेज में एडमिशन के लिए जो स्टेट यूनिवर्सिटी और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके डिफरेंट कोर्सेज में एडमिशन के लिए, जैसे B A, B S C, B com, B B A, M B A, इन सब कोर्सेज में एडमिशन के लिए एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाता है NTA द्वारा। तो यहाँ पर जो एग्जामिनेशन होगा वो 21 से 31 मई 2023 के बीच में कंडक्ट कराया जाएगा और 1 से 7 जून को जो है रिजर्व रखा गया है, यानी कि अगर 21 से 31 मई के बीच में कुछ प्रॉब्लम आती है तो 1 से 7 के बीच में उसको कंडक्ट कराया जा सकता है। क्लियर। तो ये cuet 2023 की एग्जामिनेशन डेट हो गई। तो ये जो है NTA ने कुछ इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए कैलेंडर जारी कर दिया है, जिसका, अ, अगर 2023-24 में अगर आपको एडमिशन लेना है तो उसके लिए आपको इन एंट्रेंस एग्जामिनेशन के, अ, यहाँ पे टेंटेटिव एग्जामिनेशन डेट्स जो है वो बता दिए गए हैं। Wish you all the best, keep watching.